Good evening sir. Good evening.
Please take your seat. You need some help?
Thank you sir. No sir, comfortable. Thank you sir.
ठीक है, कंफर्टेबल है।
जी जी।
आपका नाम अनुराधा है। अनुराधा, हिंदी में बातचीत करना चाहेंगी?
जी सर।
ठीक है अनुराधा, तो मेरे ख्याल से हम बातचीत शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं चाहता हूँ आप अपना परिचय दें।
सर मेरा नाम Anuradha Agrawal है और सर मैं छत्तीसगढ़ से आई हूँ और सर मैं स्टेट से पीसीएस से मेरा सिलेक्शन डेप्यूटी कलेक्टर पोस्ट पे हुआ है सर 2017 में, और अभी मैं मुंगेली ज़िले में पोस्टेड हूँ सर।
कौन से ज़िले में?
मुंगेली ज़िले में सर।
मुंगेली ज़िले में है।
पाँच साल हो गए सर मुझे वहाँ पर। और सर मैंने अपनी पढ़ाई आ, मेरा होम डिस्ट्रिक्ट जांजगीर चांपा है जहाँ से मेरी पूरी पढ़ाई हुई है और 2011 में मेरी शादी हो गई थी सर। अभी मेरी 10 साल की एक बेटी है और सर फिर से सौभाग्य मिला है दोबारा मम्मी बनने का। अगले महीने मेरी डिलीवरी भी है।
अगले महीने आपकी डिलीवरी है।
जी।
आप कंफर्टेबल हैं? आपको किसी पानी इत्यादि की ज़रूरत तो नहीं है?
हाँ। नहीं सर।
ठीक है, कोई भी ज़रूरत हो तो प्लीज़ बता दीजिएगा।
नहीं सर, कंफर्टेबल।
अनुराधा, आप फ़िलहाल deputy collector हैं। मैं प्रिज्यूम कर रहा हूँ कि अभी आपने छुट्टी ले ली होगी अभी,
सर मैं अभी फ्राइडे तक वर्क कर रही थी, उसके बाद क्योंकि अभी जी interview भी है और इसके बाद दोनों एक साथ मैटरनिटी।
उसके बाद आपने मैटरनिटी लीव ली है। ठीक। अनुराधा, आपने इससे पहले interview दिया है यूपीएससी?
हाँ जी सर, एक बार।
कितने नंबर आए थे?
वन सिक्सटी नहीं, एक सौ साठ।
वन वन सिक्स, एक सौ साठ। और कितने नंबर से आप रह गई थी?
आईएएस के लिए फोर्टी सिक्स नंबर।
छियालीस नंबर से। और सिलेक्शन से आपने तो तीन ही सर, तीन चार ही सर्विस भरी थी।
हाँ ऐसे ही भरे थे सर उस समय भी।
हाँ, क्या वजह रही मेंस के अलावा interview में क्या आपको लगता है एक सौ साठ क्यों मिले, एक सौ अस्सी या नब्बे क्यों नहीं मिले?
हम्म, सर थोड़ा सा फैक्ट्स नॉलेज थोड़ा और होना चाहिए था।
कब दिया था आपने?
पिछले साल ही जो अगस्त में हुआ था, नौ अगस्त को।
पिछले साल ही दिया था।
और सर थोड़ा नर्वसनेस भी था ऐसा लग रहा है, और वो कोविड का समय था, पूरा मास्क, हेड शील्ड, फेस पे मास्क, और थोड़ा सा हाँ मतलब और बोर्ड के साथ सर जो वहाँ वो बैठे थे पूरा कांच का कैबिन बना हुआ था, तो थोड़ा माहौल भी वैसा हो गया मेरे को लगता है, और मैं जवाब भी अच्छे नहीं दे पाई मुझे लगता है थोड़ा।
तो उससे जो अतिरिक्त लाभ मिलता है वो वाला नहीं मिल पाएगा अपने कम्युनिकेशन का।
और
आज के interview को लेकर आपका क्या क्या राय है, किन एरियाज़ में ठीक गया है, कहाँ आपको लगता है कि सर यहाँ पर वैसी गलती फिर से हो रही है?
सर फैक्ट्स मुझे आज भी लगता है कि मेरे पास कम है करके, थोड़ा और करंट भी और अपडेट होना चाहिए मेरे को लगता है।
देखिए अनुराधा, आपको पहले आप पहले interview दे चुकी हैं, फ़िलहाल लंबे अरसे से आप सर्विस में हैं, तो आपको अच्छे से अनुमान है कि आपसे क्या अपेक्षाएं हैं और उनके हिसाब से आप खुद भी अनुमान लगा सकती हैं कि आपके interview में कहाँ अच्छी चीज़ें थी, कहाँ थोड़े बहुत सुझाव की ज़रूरत है। मैं बहुत लंबा आपको फीडबैक इसलिए नहीं दूंगा क्योंकि आपका interview लगभग तुरंत है, ठीक है ना?
जी।
तो सिर्फ उतनी चीज़ें आपको बताई जानी चाहिए जिन जितनी चीज़ों से आप, मैं कुछ बदलाव ला सकती हैं। आपके साथ पॉजिटिव बात यह है कि आप लगातार नौकरी में हैं, एक शानदार नौकरी में हैं और बोर्ड को अच्छे से पता है कि यहाँ सिलेक्शन करने का मतलब केवल ट्रांसफ़र करने जैसा है, ठीक है ना। आप लगभग उसी किस्म की नौकरी में पहले से हैं, तो एक तैयार व्यक्ति मिल रहा है, प्रशिक्षित व्यक्ति मिल रहा है, अनुभवी व्यक्ति मिल रहा है, ठीक है।
जी।
तो ये बोर्ड पहले से आपको लेकर एक पॉजिटिव राय उसके बारे पास होगी, ठीक है। बोर्ड कौन सा मिलेगा ये तो अलग बात है, वरना आमतौर पे ये याद भी रहेगा कि आपने पिछली बार दिया है, पर डिपेंड करता है बोर्ड पर। कुल मिलाकर आपका आपकी जो interview है उसका एक बड़ा हिस्सा आपके प्रशासनिक अनुभव पर जाने की संभावना है, ठीक है।
जी।
आप, आपकी बात सही है, एक आध जगह पे फैक्ट्स की कमी दिखाई देती है, लेकिन देखिए फैक्ट्स का ना पता होना आपके मामले में बिल्कुल भी कोई महत्व रखता नहीं है, अनलेस आप उसको अपने कम्युनिकेशन पर हावी होने दें। अगर आपको दस में से आठ सवालों सवालों के जवाब नहीं पता, बिंदास मना कीजिए, सॉरी बोलिए और आगे चलिए, बिल्कुल चिंता मत कीजिए, ठीक है। इसका प्रभाव अपने कम्युनिकेशन पे मत पड़ने दीजिए। क्यों? क्योंकि आपके मामले में फैक्ट्स बिल्कुल भी मैटर नहीं करेंगे। आपके अनुभव और वहाँ जो आप अपना एडमिनिस्ट्रेटिव एक्यूमेन दिखा पाती हैं वो मैटर करेगा। कोशिश करें कि बातचीत वहाँ रहे, ठीक है ना। कोशिश करें का मतलब आप तो कह नहीं सकते कि वो पूछिए, लेकिन आप अपने उत्तर में उस तरह की चीज़ों को डाल सकते हैं। आपने डाला भी एक से ज़्यादा जगह किया जो आप अपने अनुभव को उसके साथ जोड़ देते हैं, ठीक है ना। मैं केवल कम्युनिकेशन के स्तर पर कुछ सुझाव देने की कोशिश करूंगा। आपकी एंट्री एग्जिट जिस तरीके से बेस्ट हो सकती है वैसी है। आप स्माइलिंग तरीके से एंटर करती हैं और अपने चेहरे पर तकलीफ़ को नहीं आने देती हैं, which is a very good thing, ठीक है। आप किसी अतिरिक्त सुविधा की मांग नहीं कर रही हैं, आप अच्छे अच्छे से बात कर रही हैं और अपने परिचय इत्यादि को बहुत अच्छे से हैंडल कर रही हैं। इसी तरीके से करना है, कोई चेंज नहीं करना है इसमें, ठीक है। आप सामान्यतः अच्छा कर रही हैं। थोड़ा सा जो छोटा सा सुझाव हो सकता है वो एक तो आपका थिंकिंग पोस्चर, जो सोचने की मुद्रा है, वो कभी-कभी अनौपचारिक जैसी दिखती है। आप एक तो आई कांटेक्ट तोड़ती हैं, ठीक है, ऊपर देखकर सोचती हैं, ये अवॉइड की जाने वाली चीज़ है। आप एक, एक ऑफिसर हैं, एकदम सामने बैठ के देखिए, और अब मान लीजिए आपको आई कांटेक्ट तोड़ना ही पड़ रहा है सोचने के लिए, तो नीचे देखिए, ऊपर मत देखिए, क्योंकि ऊपर देखना एक तरह से ऐसा लगता है जैसे कि आप कोई उत्तर गढ़ रही हैं नकली तौर पर, फेक तौर पर। हमेशा ऐसा होता है, ऊपर देखना जो है ये इस बात का सूचक माना जाता है उसमें। तो नीचे की तरफ देखेंगे तो लगेगा कि आप यही हैं और जो वास्तविक तथ्य आपके पास हैं वो देने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। एक छोटा सा सुझाव जो है वो प्रश्न को सुनकर अनुमान लगाइए कि मंशा क्या है, ठीक है। एक आध जगह पर ऐसा लगा कि आप जब आपसे विवादित प्रश्न पूछे जाते हैं तो आप देर तक, देर में वहां पहुंचती हैं जहां मंशा है।
जी।
बाकी चीज़ें आप बहुत अच्छे से हैंडल कर रही हैं।
ठीक है, आपको क्या करना है, केवल इस परफॉर्मेंस को जो आज आपने दी है उसे रेप्लिकेट कर देना है आप वास्तविक interview पर। ठीक है, एक आध छोटे छोटे जो सुझाव दिए इनमें कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। ठीक है ना, ये सब तो वो सुझाव हैं जो आप साहित्य में आपकी समझ बहुत गहरी नहीं है, लेकिन ठीक है जितना है जितना आपने बता दिया। कोशिश करें कि सिलेबस वाली बात ना बोले आप, मतलब उस तरीके से बोलें कि सब मैंने सीमित पढ़ा है, लेकिन जितना पढ़ा है मैंने उसे उसका आनंद लिया है।
हम्म।
ठीक है, और इस बात को हल्के से मेंशन कर देंगे ना कि चूंकि आपके पास नौकरी है और ये उसके के साथ में नौकरी वो काम किया है, इस वजह से उतनी गहराई नहीं आ पाई है, लेकिन ठीक है, जब आप बताती हैं तो ठीक बताती हैं, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, बाकी सब आप बहुत अच्छे से कर रही हैं, मुझे कोई वजह नहीं दिखाई दे रही कि आपको 160 पे क्यों रोका जाएगा।
जी।
ठीक है, ये आपका मेंस इस बार अच्छा हुआ है, पिछली बार से अच्छा है।
हाँ ठीक हुआ सर। अब सर फिफ्थ मंथ रनिंग था, अब थोड़ा बैठ के लिखने में दिक्कत, पर फिर भी कुछ सुधार आया है मेरे को लग रहा है।
चलिए, हम उम्मीद करते हैं कि इस बार आप प्रॉपर आईएएस बनेंगे। ठीक है, All the best.
Thank you sir. Sir एक ही चिंता मेरे को मेरे को बार बार लग रही है, मैं कुछ भी नहीं पढ़ पाई हूँ। मैं अभी सही बताऊँ तो मैं ऐसे आ गई हूँ बस।
कोई बात देखिए जी, इस बात की चिंता करने से अगर फ़ायदा होता तो वो और कर लीजिए चिंता। जब फ़ायदा नहीं हो रहा है तो फिर चिंता क्यों करनी है?
नहीं अब कर भी क्या सर, अब तो एक ही दिन बचा है सर।
ठीक है ना, इसलिए कोई चिंता मत कीजिए, आनंद से खुश होकर interview दीजिए। मुझे कोई कारण नहीं दिखाई दे रहा। अगर आप जैसा भी आईएएस नहीं चाहिए तो फिर क्या चाहिए? ठीक है ना, all the best.
ji thank you sir.